हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग हम लोगों ने फर्स्ट यूनिट कंप्लीट कर ली है। हम लोगों ने नॉमेनक्लेचर भी देख लिया है और स्टीरियो आइसोमर भी देख लिए हैं, सॉरी स्ट्रक्चरल आइसोमर भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। अब आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं unit four carbonyl compound. Carbonyl compound क्या होते हैं, हम लोग उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, देन फिर हम उसके बाद में स्ट्रक्चर देखेंगे कि क्या-क्या स्ट्रक्चर है, उसका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर देखेंगे हम, और हम लोग देखेंगे कि उसकी प्रिपरेशन किस तरह से की जाती है। तो कार्बोनाइल, सबसे पहले हम देखते हैं कार्बोनाइल कंपाउंड क्या होते हैं। तो कार्बोनाइल कंपाउंड वो होते हैं जिसमें सी डबल बॉन्ड ओ और इस तरह से रहता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, अगर इस तरह का कोई ग्रुप प्रेजेंट है तो वो क्या कहलाता है, कार्बोनाइल कंपाउंड। और ये हाईली रिएक्टिव कंपाउंड होते हैं, इसमें एक कार्बन रहता है और एक ऑक्सीजन रहता है। अब इसमें एग्जाम्पल क्या आ जाते हैं, अगर हमारे कार्बोनाइल कंपाउंड, अगर किसी कंपाउंड में सी डबल बॉन्ड ओ के साथ में इधर आर और इधर आर रहेगा तो क्या कहलाएगा, कीटोन। इसे क्या कहलेंगे, कीटोन। आर आर मतलब आर की जगह पे सी एच थ्री हो सकता है, इधर सी एच थ्री हो सकता है, इधर सी टू एच फाइव हो सकता है, इधर के साइड में कुछ और हो सकता है, इधर के साइड में सी सिक्स एच फाइव हो सकता है, इस तरह से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, कीटोन। अगर किसी कंपाउंड में इधर की साइड ओ, इधर एच और इधर के साइड में भी एच कहलाएगा तो वो कहलाता है हमारा फॉर्मेल्डिहाइड। क्या कहलाता है, फॉर्मेल्डिहाइड। और सी डबल बॉन्ड ओ, इधर के साइड हमारा एच और इधर के साइड में आर, तो ये कहलाएगा हमारा फॉर्म एल्डिहाइड, ये कहलाता है हमारा एल्डिहाइड। ठीक इसी तरह ये हमारा इंट्रोडक्शन है कि कार्बोक्सिलिक कंपाउंड क्या होते हैं, कार्बोनाइल कंपाउंड क्या होते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होते हैं। Carboxylic acid and their derivative, the carbonyl group is attach to the one of the halogen atom और the group containing atom like oxygen, nitrogen, sulphur. Aldehyde and ketone are together name as carbonyl compound. इसमें सबसे बेस्ट एग्जांपल है एल्डिहाइड और कीटोन का। हम इसमें एल्डिहाइड और कीटोन के बारे में देखेंगे कि एल्डिहाइड और कीटोन जो क्या रहता है उसका हम लोग उसकी प्रिपरेशन किस तरह से करते हैं, उसकी क्या physical property, chemical property, chemical में कौन-कौन सी रिएक्शन होती है उसके बीच, वो हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं structure and nomenclature. Next point है, हमने इंट्रोडक्शन देख लिया कि कार्बोनाइल कंपाउंड का स्ट्रक्चर कैसा होता है, कौन-कौन से कंपाउंड इसमें आते हैं, क्या-क्या प्रेजेंट रहता है, कार्बन रहता है, ऑक्सीजन रहता है, साथ में डबल बॉन्ड रहता है, ठीक है। अब हम देखेंगे स्ट्रक्चर एंड नॉमेनक्लेचर। तो Aldehyde and ketone are oxygen containing organic compound having a C double bond O group, carbonyl group. The carbonyl group has a sp2 hybridization, sorry, hybridization, hybridized carbon or oxygen. In aldehyde, three sigma bond are formed by the three sp2 hybrid orbital of the carbon. There's three sigma bond are bond with alkyl group. यहाँ पे क्या होता है, sp2 hybridization होता है, 120 डिग्री पे होता है। पी ऑर्बिटल क्या करते हैं, ओवरलैप करते हैं और sp2 sp3 hybridization होता है, कार्बन कार्बन के बीच में और सिग्मा बॉन्ड बनता है। ठीक है, अब इसका नॉमेनक्लेचर देखते हैं कि नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं। तो दो तरह के नॉमेनक्लेचर होते हैं, कॉमन नेम, एक होता है कॉमन नेम और एक होता है I U P S C nomenclature. अब जैसे मैं बात करती हूँ, सबसे पहले अपन बात करते हैं कीटोन के बारे में और एल्डिहाइड के बारे में। अगर हमारा किसी कंपाउंड जैसे ये है C double bond O H और इधर के साइड में आ जाएगा हमारा आर, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा हमारा एल्डिहाइड। अब एल्डिहाइड है तो यहाँ पे सिंपल are present है तो इसका कॉमन नेम क्या हो जाएगा, एल्काइल है एल्डिहाइड। क्या कहलाएगा, एल्काइल एल्डिहाइड। और इसका का जो I U P S C name है तो वो क्या कहलाएगा हमारा, एल के नल। क्या कहलाएगा, एल के नल। मतलब aldehyde and ketone are named as alkanals और एल्केनॉन्स। मतलब अगर हम इसका I U P S C नाम देखेंगे, जैसे एल्डिहाइड का क्या था, एल्काइल हैलाइड। अब कीटोन का देखेंगे सी डबल बॉन्ड ओ और कीटोन में कितने हैं, आर है, दोनों तरफ क्या रहता है, आर आर रहते हैं। ठीक है, अब इसका कॉमन नेम देखेंगे हम लोग तो क्या कहलाएगा, डाई। क्यों डाई क्यों कहा है, क्योंकि यहाँ पे और यहाँ पे दोनों में कौन सा ग्रुप है, एल्काइल ग्रुप है, तो डाई एल्काइल, are मतलब एल्काइल, और इसको, इस ग्रुप को क्या बोलते हैं, कीटोन, डाई एल्काइल कीटोन। ठीक है, और इसका I U P S C नाम क्या कहलाएगा, एल्केनॉन्स। क्या कहलाएगा, एल्केनॉन्स। ये देखो एल्डिहाइड का क्या कहलाएगा, एल्केनल, और कीटोन का कहलाएगा एल्केनॉन, मतलब O N E, one. Now the carbon of carbonyl group is include, included in the longest carbon chain is assigned the lowest number. Some example of carbonyl compound and their IUPAC name. उसके IUPAC name क्या कहलाएंगे, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, देखो यहाँ पे क्या है, C double bond O, first वाला एग्जाम्पल देख रहे हैं हम, इधर के साइड में एच और इधर के साइड में क्या कहलाएगा? एच। तो इसका हमारा क्या कहलाएगा? फॉर्मेल्डिहाइड। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि यह क्या कहलाता है, दोनों तरफ एच एच रहेगा तो क्या कहलाएगा? फॉर्मेल्डिहाइड। अब यहाँ पे है एक तरफ है आपका सी एच थ्री। अब हम लोग देख रहे हैं सेकंड वाला इथेनॉल, इसमें क्या है, एक तरफ है सी एच थ्री और एक तरफ है एच, मतलब सी एच थ्री क्या है हमारा आर, तो ये क्या कहलाता है? एसि-, एसिटल्डिहाइड। ये क्या कहलाया हमारा? एल्डिहाइड। सेम इसी तरह से ये भी क्या कहलाएगा हमारा? एल्डिहाइड है। ये क्या है? प्रोपेनॉन। अब प्रोपेनॉन क्यों कहा है? अब इसका अगर हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो सी डबल बॉन्ड ओ, इधर के साइड में आर, इधर के साइड में आर, तो क्या कहलाता है? कीटोन। अब आर आर क्यों है? क्योंकि इधर के साइड में भी क्या है? सी एच थ्री है। ये वाले इसमें देखिए सी एच थ्री है, इधर के साइड में भी आर की जगह पे क्या है? सी एच थ्री। तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे? इसमें तीन कार्बन है, एक दो और ये क्या है? तीन। तो इसे हम लोगों ने क्या बोला? तीन कार्बन वाले को क्या बोलते हैं? प्रोपेन। और इसमें क्या है? कीटोन है, है ना, दोनों तरफ आर आर है, दोनों तरफ अलग अलग ग्रुप है। अगर एच होता तो एल्डिहाइड होता, एक तरफ एच होता तो एल्डिहाइड होता। इसमें क्या है? दोनों तरफ आर है, तो दोनों तरफ कोई ग्रुप है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? कीटोन। तो ये क्या कहलाएगा? एसीटोन या propanone. Methyl hexane two one, four methyl hexane two one, क्योंकि यहाँ पे क्या है, ये हमारा मेन कार्बन है। अब इस कार्बन से इधर भी आर है और इधर के साइड पे भी आर ग्रुप है, तो इसलिए ये भी क्या कहलाएगा हमारा कीटोन ग्रुप है। सेम इसी तरह से ये इधर भी है और ये साइक्लोहेक्सेन। अब हम देखेंगे जनरल मेथड ऑफ प्रिपरेशन। अब जनरल मेथड में एल्डिहाइड और कीटोन, पहले हम लोग मेथड देखेंगे दोनों को साथ में बनाने के लिए, मेथड गिविंग बोथ एल्डिहाइड और कीटोन। देन सेकेंड है हमारा मेथड गिविंग ओनली एल्डिहाइड, फिर एल्डिहाइड सिर्फ एल्डिहाइड बनाने के लिए देखेंगे, देन फिर मेथड गिविंग ओनली कीटोन। तो सबसे पहले फर्स्ट है, सबसे फर्स्ट मेथड है method giving both aldehyde and ketone, दोनों के लिए है, दोनों के लिए कॉमन मेथड है। तो सबसे फर्स्ट है ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल। अल्कोहल का क्या करना है? ऑक्सीडेशन, मतलब यहाँ पे हम लोग इसको देखते हैं, ये ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल वो थ्योरी पार्ट था। यहाँ पे आपका किसी भी कंपाउंड में अगर आपका ओ एच ग्रुप है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? अल्कोहल बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका अल्कोहल है, ये क्या है आपका प्राइमरी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल क्यों? क्योंकि इसके साथ में ये कितने कार्बन के साथ में ऐड है, एक कार्बन के साथ में ऐड है, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं? प्राइमरी अल्कोहल। जब प्राइमरी अल्कोहल की reaction K two C R two O seven के साथ में और H two S O four के साथ में हीट के प्रेजेंट में कराई जाती है तो क्या मिलता है हमें?
इसे क्या बोलेंगे? एक तरफ क्या है हमारा एच है और एक तरफ क्या है आर है, C double bond O H और इधर के साइड में आर है, तो ये क्या मिल गया हमें एल्डिहाइड और वाटर मॉलिक्यूल क्या हो गए, रिमूव हो गए। सेम इसी तरह जब हम टर्शरी अल्कोहल की रिएक्शन, टर्शरी अल्कोहल के रिएक्शन किसके साथ करवाएँगे, इसी ये कार्बन के साथ में दो कार्बन अटैच है, K two C R two O seven के साथ में H two S O four की प्रेजेंस में करवाएँगे तो हमें क्या मिलता है, कीटोन ग्रुप मिलता है, ठीक है। और जब हम सॉरी सेकेंडरी अल्कोहल की रिएक्शन करवा रहे हैं, टर्शरी अल्कोहल की रिएक्शन, टर्शरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन नहीं होता है। Now second है अल्कोहल, ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल में ही डीहाइड्रोजिनेशन। अब डीहाइड्रोजिनेशन मतलब यहाँ पे क्या हो रहा था, जब हम ऑक्सीडेशन करवा रहे थे अल्कोहल का तो K two C R two O seven की प्रेजेंस में तो वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो रहे थे। और यहाँ पे क्या होता है डीहाइड्रोजिनेशन में K two C R two sorry copper K two C R two की जगह पे हम क्या यूज़ कर रहे हैं, कॉपर। जब कॉपर के रिएक्शन करवाते हैं थ्री हंड्रेड डिग्री सेल्सियस सेंटीग्रेड पे प्राइमरी अल्कोहल की रिएक्शन जब हम कॉपर के साथ करवाएँगे तो हमें क्या मिलेगा, एल्डिहाइड, और क्या होगा, remove H two gas remove होगी। सेम इसी तरह से अब एच टू गैस कैसे रिमूव हो रही है, यहाँ से ये वाला एच निकल जाएगा, यहाँ से क्या होगा, ये वाला एच निकलेगा और ये वाला इधर के साइड आ जाएगा, ठीक है, ये वाला एच इधर के साइड आ जाएगा, ये वाला एच निकल जाएगा, तो यहाँ पे एच टू गैस रिमूव हो रही है। सेम इसी तरह से ये प्राइमरी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल की रिएक्शन करवाएँगे तो एल्डिहाइड मिलेगा, सेकेंडरी अल्कोहल की रिएक्शन करवाएँगे तो हमें कीटोन मिलेगा, और टर्शरी अल्कोहल की रिएक्शन करवाएँगे तो उसके, उसके साथ कोई रिएक्शन नहीं होती है। ये पूछा भी जाता है एग्जाम में, तो ध्यान रखना, टर्शरी अल्कोहल के reaction sorry oxidation of alcohol नहीं होता है, उससे कीटोन या एल्डिहाइड नहीं बनता है। अब हम बात करेंगे हाइड्रोलिसिस ऑफ, ये हमने इधर ये इसकी थ्योरी भी दी है। अब हम बात करेंगे hydrolysis of gem di halide. अब जेम डाई हैलाइड मतलब क्या होता है, तो जेम डाई हैलाइड वो कंपाउंड होता है एक ही कार्बन के साथ में दो का हैलाइड ग्रुप अटैच होते हैं। हैलाइड मतलब एक्स ग्रुप, एक्स ग्रुप मतलब क्लोरीन, ब्रोमीन, जितने भी हैलाइड ग्रुप है, फ्लोरीन, ये सब क्या है हमारे हैलाइड है, ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन। तो अगर एक ही कार्बन के साथ में दो हैलाइड ग्रुप अटैच है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, जेम डाइहेलाइड, ठीक है, यहाँ पे इसका रिएक्शन है। जब जेम डाइहेलाइड के रिएक्शन हम लोग एक्वस सॉल्यूशन के साथ में करवाते हैं NaOH के साथ में, तो क्या होता है, जो हमारा क्लोरीन है, मतलब जो हेलाइड ग्रुप है वो एच एक्स बन के क्या हो जाता है, रिमूव हो जाता है और यहाँ से क्या निकल जाता है, वाटर मॉलिक्यूल, तो हमें क्या मिलता है, एल्डिहाइड। सेम इसी तरह से हम यहाँ पे जब बेंजल्डिहाइड की रिएक्शन करवा रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है, सॉरी बेंजल क्लोराइड। ये क्या है, इसका नाम है बेंजाइल क्लोराइड, मैंने आपको नोट्स में बताया है। बेंजाइल क्लोराइड की रिएक्शन करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है, कीटोन, ठीक है, सॉरी बेंजल्डिहाइड मिलता है। दोनों जगह पे हमें क्या मिल रहा है, एल्डिहाइड, और इधर भी क्या मिल रहा है, एल्डिहाइड। ये दोनों रिएक्शन से हमें क्या मिला है, एल्डिहाइड। अब हम देखते हैं कीटोन किस तरह से बनाएँगे जेम जेम डाई एल्डिहाइड के साथ में, जेम डाई हेलाइड के साथ में। जब हम di chloro two two di chloro propane की रिएक्शन करवाएँगे, प्रोपेन क्यों, क्योंकि तीन कार्बन है और यहाँ पे क्या है, दो क्लोरीन ग्रुप है, तो डाई क्लोरो प्रोपेन की रिएक्शन करवाएँगे डाइल्यूट एक्वस NaOH के साथ में, और जब हम उसे हीट देंगे तो हमें क्या मिलेगा, एसीटोन। और एसीटोन क्या है, मतलब ketone, C double bond O, इधर आर और इधर की साइड में भी क्या आर, और हमारे हमें मॉलिक्यूल क्या रिमूव होगा, एच एक्स टू, ठीक है। ये हमारी रिएक्शन थी जेम हेलाइड के साथ में। अब हम देखेंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ में जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या कहलाता है, आर एम जी एक्स। ये क्या है हमारा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, और इसमें जो हमेशा आर किस फॉर्म में रहता है, एम जी प्लस, और एम जी एक्स क्या रहता है, प्लस, और आर किस फॉर्म में रहता है, माइनस फॉर्म में रहता है। तो जब हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ में एकाई हेलाइड के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है, कीटोन। कैसे, यहाँ से क्या होगा, रिमूव, आर प्लस माइनस क्या करता है, एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। तो यहाँ से जब हम ग्रिग्नार्ड जब टूटता है तो ये किस में कन्वर्ट होता है, आर माइनस और एम जी एक्स प्लस में कन्वर्ट होता है। तो जब ये एसाइल हेलाइड के साथ में रिएक्शन करते हैं तो यहाँ से क्या होगा, ये आर प्लस माइनस है तो यहाँ पे क्या होगा, ये प्लस में कन्वर्ट टूटेगा, सॉरी ये प्लस में टूटेगा और ये सी एल क्या होगा, माइनस में टूटेगा। तो ये सी एल किसके साथ में रिएक्ट करेगा, एम जी एक्स के साथ में रिएक्ट करेगा और ये किसके साथ में रिएक्ट करेगा, आर माइनस के साथ में। तो ये आर माइनस कहाँ पे आ जाएगा, प्लस की जगह पे, प्लस वाले के पास जाएगा और ये जो सी एल माइनस है वो इस प्लस वाले के पास आएगा, तो एम जी सी एल हो जाएगा और यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, कीटोन। जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे H C triple bond N की रिएक्शन करवाएँगे हम ग्रिग्नॉट रिएजेंट के साथ में। आर मतलब आर की जगह पे आप सी एच थ्री ले सकते हो और एम जी एक्स की जगह पे कोई भी हेलाइड ग्रुप ले सकते हो, बी आर सी एल। ये क्या है हमारा ग्रिग्नॉट रिएजेंट। ग्रिग्नॉट रिएजेंट सबको याद होना चाहिए, आर एम जी एक्स। अब आर की जगह पे आप सी एच थ्री ले सकते हो और एम एक्स की जगह पे बी आर सी एल कुछ भी ले सकते हो, ठीक है, कोई भी हेलाइड ले सकते हो। जब इसकी रिएक्शन करवाते हैं ग्रिग्नॉट रिएजेंट के साथ में तो क्या मिलता है हमें, aldehyde. Now decarboxylation of calcium salt of carboxylic acid. जब हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड का डीकार्बोक्सिलेशन करवाते हैं तो क्या होता है, तो aldehyde and ketone can also be obtain by strongly heating calcium salt of carboxylic acid either alone और विथ अदर एसिड सॉल्ट। जब हम इसे हीट करते हैं, स्ट्रांगली हीट प्रोवाइड करते हैं, तो ये क्या बना लेता है, सॉल्ट बना लेता है और कीटोन और एल्डिहाइड बनाता है। वही सब रिएक्शन है। फ्रॉम एल्काइंस, जब हम लोग अब इसके रिएक्शन किसके साथ करवाएँगे, एल्काइंस के साथ में, तो aldehyde can be obtain by hydration of acetylene in the presence of H two S O four, H G S O four की प्रेजेंस में जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो हमें मिलता है while a ketone can be obtained by the hydration of substituted alkyne C H triple bond C H की रिएक्शन जब हम वाटर और H two S O four या फिर H G S O four के साथ में करवाते हैं, सिल्वर के साथ में करवाते हैं, तो हमें क्या मिलता है, कीटोन या फिर एल्डिहाइड मिलता है। यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, कीटोन, यहाँ पे एच सी एच ओ, यहाँ से एक ओ गया और इस तरह से हम लोग रिएक्शन करेंगे। इसका मैकेनिज्म नहीं देखना है हमें। Now ozonolysis. Ozonolysis में क्या होता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में और जिंक डस्ट की प्रेजेंट में हम लोग रिएक्शन करवाते हैं। तो यहाँ पे सिक्स मिथाइल हेप्टेन की रिएक्शन जब करवाते हैं तो हमें मिलता है फाइव मिथाइल हेक्सेनल, मतलब जो हमारा एल्डिहाइड है वो मिलता है हमें। Now method giving only aldehyde, method giving only aldehyde, aldehyde के रिएक्शन करवाते, अगर सिर्फ यहाँ पे हमें वो मेथड देखना है जो कि सिर्फ क्या बनाता है, एल्डिहाइड बनाता है। तो सबसे पहले है गैटरमैन कोच रिएक्शन, जो कि आप लोगों ने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी होगी। This reaction is a variation of Friedel Craft reaction. ये वेरिएशन है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन का। By treating benzene with, benzene को कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ में और एच सी एल के साथ में जब रिएक्शन करवाई जाती है in the presence of A L C L three की एल्यूमिनियम क्लोराइड के प्रेजेंट में, तो हमें मिलता है aldehyde C six H five C double bond O और इधर के साइड में ओ, तो हमें क्या मिलेगा, बेंजल्डिहाइड। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, जो हमें मिल रहा है इसे हम लोग बोलते हैं बेंजल्डिहाइड। और एच सी एल क्या हो जाता है, रिमूव हो जाता है। Then फिर ऑक्स, ऑक्सो प्रोसेस, ऑक्सो प्रोसेस में क्या होता है, this reaction is also known as hydroformylation. In this process a mixture of alkene and water gas is heated under pressure in the presence of tetracarbonyl hydride. Cobalt, जब हम लोग एल्कीन के रिएक्शन करवाते हैं वाटर गैस मतलब सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन के साथ में जब हम उसे हीट प्रोवाइड करते हैं हंड्रेड से वन ट्वेंटी तक के और प्रेशर देते हैं और फिर उसके बाद में टेट्रा कार्बोनाइल हाइड्राइड कोबाल्ट के साथ में रिएक्शन करवाते हैं तो हमें मिलता है aldehyde. Is directly given aldehyde. Now Etard reaction. Etard reaction में क्या होता है, जब in this reaction by chromyl chloride contain certain methyl benzene get oxidised to benzaldehyde. Chromyl chloride का जब हम ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है, बेंजल्डिहाइड मिलता है। रोज, रोजनमुंड रिएक्शन, रोजनमुंड रिएक्शन ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जैसे ग्रिग्नॉट इंपॉर्टेंट था, आगे आगे जो मैंने आपको रिएक्शन बताई वो सभी इंपॉर्टेंट है। जैसे हम लोगों ने अभी कॉमन रिएक्शन जो देखी थी कीटोन और एल्डिहाइड की, तो ये इंपॉर्टेंट है। जैसे कि सबसे फर्स्ट हमने देखी थी ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल, फिर ग्रिग्नॉट रिएजेंट, डाईहेलाइड, जेम डाइहेलाइड और अब हम लोग देख रहे हैं Rosenmund Rosenmund reaction. Numerous method are used to converting acid chloride into aldehyde. बहुत सारी मेथड्स हम लोग यूज़ करते हैं। In Rosenmund reaction reduction acyl chloride can be reduced to get aldehyde by using hydrogen and palladium support on barium sulfate and poisoned with sulfur. Both aliphatic and aromatic aldehyde can be prepared by this method. इस मेथड से एल्डिहाइड एरोमेटिक और एरोमेटिक और एलिफेटिक एल्डिहाइड प्रिपेयर किया जाता है। यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग, जब हम लोग एसाइल क्लोराइड की रिएक्शन मतलब उसका जब हम रिडक्शन करवाते हैं और सल्फर की प्रेजेंस में, तो क्या मिलता है हमें, एल्डिहाइड मिलता है। स्टेफन रिएक्शन, इसमें क्या होता है, this is another reduction method which is used for preparing aldehyde. In this reaction an ether, ethereal solution of alkyl cyanide undergoes reduction by SnCl2 HCl to form an iminochloride which further hydrolysis to produce an aldehyde. Now method giving only ketone. अब कीटोन के लिए वही है, सबसे फर्स्ट है ऑक्सीडेशन। जब हम लोग सेकेंडरी अल्कोहल का जब ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है, ketone in the presence of K two C R two O seven और कॉपर की प्रेजेंस में और 300 डिग्री सेंटीग्रेड। वही है जो हमने कॉमन मेथड देखी थी, वही है कीटोन की method. Reaction of acid chloride with organo cadmium compound. Ketone are obtained by the reaction of acid chloride with organocadmium compound prepared from the corresponding organomagnesium compound. Organocadmium compounds are used because their reactivity is less than the organomagnesium compound, thus they do not react with ketone formed. Friedel-Crafts reaction ये किसकी प्रेजेंस में होती है, A L C L three की प्रेजेंस में होती है। एसाइल क्लोराइड की क्या रिएक्शन जब हम लोग एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के साथ करवाते हैं in the presence of A L C L, तो हमें क्या मिलता है, कीटोन मिलता है। पैनाकॉल रिएक्शन रीअरेंजमेंट, अब पैनाकॉल में क्या बनता है हमारा, पैनाकॉल जब रिएक्शन करवाते हैं हम लोग तो हमें मिलता है पैनाकोलॉन। पैनाकोलॉन भी क्या है हमारा, कीटोन ग्रुप है।
यहाँ पे भी क्या करवाते हैं हम लोग? पेनाकॉल पेनाकॉल पेनाकोलॉन में क्या करवाते हैं हम लोग? रिएक्शन में रिडक्शन करवाते हैं। यहाँ पे क्या होता है? रिडक्शन होता है। ओजोनोलाइसिस ओजोनोलाइसिस में भी सेम वही ऑक्सीजन और जिंक डस्ट के प्रेजेंस में प्रोपेन की रिएक्शन जब हम लोग करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है? Acetone and formaldehyde. Physical property देख लेते हैं। Formaldehyde exist on gas as room temperature. Formaldehyde room temperature पर सॉरी गैस फॉर्म में रहती है, while L acetaldehyde and benzaldehyde are liquid. But acetaldehyde और बेंजल्डिहाइड किस फॉर्म में रहते हैं? लिक्विड फॉर्म में रहते हैं। Acetone the first member of ketone also exist as liquid at room temperature. Ketone भी क्या रहते हैं? लिक्विड रहते हैं रूम टेम्परेचर पे। कीटोन जो रहते हैं उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या रहता है? हाईली हाई रहता है as compare to aldehyde, slightly थोड़ा ज़्यादा रहता है। Both type of carbonyl compound aldehyde ketone have a characteristic odour. Their boiling point is directly proportional to the molecular weight, but solubility is inversely proportional because non-polar alkyl group does not undergo dissolution when the size increase. Solubility of both the carbonyl group is less than that the alcohol and carboxylic acid. Okay, thank you.